हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग एंड काफी ज्यादा नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme C इक्यावन वर्सेस जो है Redmi का थर्टीन C के कंपैरिजन की, और दोनों ही फोन्स में से देखने वाले हैं कि कौन सा फोन आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है। अगर आप इन दोनों ही फोन्स में से एक फोन परचेस करने की सोच रहे हो तो ये वाली वीडियो आप पहले पूरी देख लेना, क्योंकि इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा फोन आपके लिए सबसे अच्छा रहने वाला है और कौन सा कम प्राइस में रहने वाला है। तो सबसे पहले आता है हमारे पास, ये देख सकते हो जो कि आता है रेड यानी जो Realme का सी इक्यावन फोन आता है, जिसका लुक और डिजाइन मुझे काफी बढ़िया लगा। एक प्रीमियम डिजाइन आपको मिल जाता है जो कि मुझे काफी अच्छा लगा। साथ ही यहाँ पर आपको आईफोन जैसी फीलिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगी। कैमरा सेटअप आप देखोगे तो बिल्कुल आईफोन जैसा मिल जाएगा, जिसमें आपको रियर कैमरा पचास मेगापिक्सल का मिलता है। वहीं पर redmi thirteen C की बात की जाए, लुक डिजाइन तो इसका काफी बढ़िया मिल जाता है, बट आपको Realme C इक्यावन जैसा नहीं मिलता है। तो इसमें आपको कैमरा तो सेम ही मिलता है, बैक में देख सकते हो पचास का ही मिल जाता है। और इसमें जो आपको पीछे की साइड में जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। यहाँ पर आपको ब्रांडिंग वगैरह भी देखने को मिल जाती है, तो ब्रांडिंग वगैरह आपको Realme वाले में भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन इसमें लुक और डिज़ाइन में भाई आपको ज़्यादातर लोगों को जो है भाई वो Realme का सी इक्यावन ही आपको पसंद आने वाला है, जबकि दोनों ही फ़ोन आपको सेम प्राइस में मिल जाते हैं, आठ हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास आपको मिल जाते हैं और चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज में आते हैं। तो ये चीज़ आप देख लेना। बट यहाँ पर आप देखोगे तो बैक में डिज़ाइन तो काफ़ी प्रीमियम आपको देखने को मिल जाता है। वहीं पर अगर बात करी जाए साइड की, तो साइड में आपको दोनों ही फोन्स में सेम चीज़ें मिल जाती हैं, वॉल्यूम अप डाउन, और यहाँ पर आप देखोगे तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है दोनों ही फोन्स के अंदर। और नीचे की साइड की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको स्पीकर देखने को मिल जाता है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है दोनों ही फोन्स के अंदर, माइक मिल जाता है। और आपको जो Realme वाले फोन्स में नीचे की साइड में देखोगे तो आपको three point one audio headphone jack मिल जाता है, सिम स्लॉट दोनों ही फोन्स में सेम जगह पर मिल जाती है। और आपको Redmi thirteen C वाले फोन्स में जो आपको थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो हेडफोन जैक मिलता है वो ऊपर की साइड में आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये चीज़ें देख सकते हो। बाकी अगर बात करी जाए दोनों ही फोन्स के फ्रंट की, तो मैं आपको फ्रंट में भी दिखा देता हूँ। तो ये फ्रंट में भी आप देख सकते हो। और यहाँ पर आप बात करें Realme की, तो Realme C इक्यावन वाले फ़ोन्स में आप देखोगे तो फ्रंट में जो आपको कैमरा मिलता है, देखो दोनों ही फ़ोन्स में वैसे तो नोच में कैमरा आपको मिल जाता है, और ये नोच में आपको जो कैमरा है वो थोड़ा अलग मिलता है। आपको Realme वाले फ़ोन्स में जो मिलता है सी इक्यावन में, इसमें आपको मिलता है फाइव मेगापिक्सल का, जबकि आपको Redmi thirteen C वाले फ़ोन्स में आपको आठ मेगापिक्सल का आपको देखने को मिल जाता है। तो कैमरा मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो कैमरे में इतना ज़्यादा डिफरेंस वगैरह आपको देखने को नहीं मिलने वाला है, लेकिन ये जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले आपको सेम ही देखने को मिल जाती है। तो आपको दोनों ही फ़ोन्स के अंदर six point seven four inches की आपको एच डी डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। तो सेम ही डिस्प्ले है दोनों फोन्स में, कोई भी डिफरेंस वगैरह नहीं होने वाला है। और दोनों ही फोन्स के अंदर डिस्प्ले के अंदर आपको जो है नाइंटी हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा, तो जिसको चलाने में आपको काफ़ी ज़्यादा जो है मजा आने वाला है। तो यहाँ पर आप इसको यूज़ करोगे तो नाइंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है दोनों ही फोन्स के अंदर, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। तो डिस्प्ले के मामले में तो दोनों ही फोन्स जो है बढ़िया रहने वाले हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं कि दोनों ही फोन्स को अगर आप परचेस करते हो तो बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिलने वाला है। सबसे पहले बात करें वहीं पर Realme C इक्यावन की, तो इसके अंदर आपको एक बड़ा चार्जर मिल जाता है, जो कि आपको थर्टी थ्री वोल्ट का एक फास्ट चार्जर आता है। तो ये देख सकते हो आपको थर्टी थ्री वोल्ट का एक फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है Realme की तरफ से सी इक्यावन वाले फोन की तरफ। तो वहीं पर बात करें Redmi thirteen C वाले फोन के साथ आपको देखो अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग जो है फोन सपोर्ट करता है, बट बॉक्स के अंदर आपको एक टेन वाट का चार्जर ही मिलता है, इतना छोटा आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। और Realme वाले चार्जर ऐसे भाई दो तीन बन जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके के जो चार्जर वगैरह है वो यहाँ पर आपको डिफरेंस वगैरह भी दिख जाएगा।
इसकी अगर बात करी जाए यहाँ पर आपको दोनों ही फोन्स के अंदर टाइप सी आपको केबल मिल जाएगा, U S B to type C cable देखने को मिल जाएगा, जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है दोनों की। तो ये तो मुझे काफ़ी सेम चीज़ें लगी, लेकिन एक चीज़ आपको रियलमी में एक्स्ट्रा मिल जाती है, वो है इसका केस, जो कि आपको ट्रांसपेरेंट केस मिल जाता है, जिसकी क्वालिटी भी काफ़ी प्रीमियम है। तो ये आपको मार्केट से परचेस करने की जरूरत नहीं है, ये आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। लेकिन redmi thirteen C वाले फ़ोन्स के अंदर आपको कोई भी केस जो है नहीं मिलता, तो ये आपको मार्केट से परचेस करना ही पड़ेगा। इसी के बाद अगर बात करें अब दोनों ही फ़ोन्स में फीचर्स वगैरह की, तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको जो है पाँच मिनट की बैटरी मिल जाती है। तो मैं दोनों फ़ोन्स के आपको सेटिंग को ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो सेटिंग्स को ओपन करते हैं, अबाउट फ़ोन पे चलते हैं और अबाउट फ़ोन पे चलने के बाद यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर आपको इसमें फीचर्स वगैरह पाँच मिनट की बैटरी आपको देखने को मिल जाती है, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। तो और आपको realme C इक्यावन वाले फ़ोन्स के आपको दो वेरिएंट आपको मिलते हैं, चार G B sixty four G B और आपको जो है चार जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी। तो एक आपको नौ हज़ार रुपये का मिल जाता है एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला, और चौंसठ जी बी वाला आपको जो मिल जाता है साढ़े आठ हज़ार रुपये का। ये चीज़ आप देख सकते हो। दोनों ही फ़ोन के अंदर आपको पाँच मिनट की बैटरी मिल जाती है, तो ये चीज़ आप जो है देख लेना। बाकी अगर बात करी जाए यहाँ पर दोनों ही फ़ोन्स के प्रोसेसर की, यानी आप जो है आठ या साढ़े आठ हज़ार रुपये में फ़ोन परचेस कर रहे हैं, तो गेमिंग पर्पज़ के लिए दोनों फ़ोन्स में से कौन सा फ़ोन आपको जो है सेलेक्ट करना चाहिए। देखो वहीं पर बात करी जाए realme C इक्यावन वाले फ़ोन की, तो इस वाले फ़ोन में जो आपको प्रोसेसर मिलता है वो मिलता है आपको U N S C का टी छः सौ बारह का, जिसमें मैंने काफ़ी सारे फ़ोनों में जो है गेमिंग टेस्ट कर रखी है, पबजी की भी, फ्री फायर की भी, तो अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर आप जो है थोड़ी सी निकाल सकते हो। लेकिन वहीं पर redmi thirteen C वाले फ़ोन की अगर बात की जाए तो इसमें आपको मीडियाटेक का हेलियो जी एटी फाइव का प्रोसेसर मिल जाता है, जो गेमिंग के लिए भी ठीक ठाक आता है। बट इस वाले फ़ोन में भी मैंने इस वाले प्रोसेसर में मैंने काफ़ी सारे फ़ोनों में जो है गेमिंग टेस्ट कर रखी है, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल देता है। यानी कि परफॉर्मेंस के मामले में दोनों फ़ोन्स अपनी अपनी जगह पर सही हैं, तो इतनी अच्छी गेमिंग्स भी आप जो है नहीं निकाल पाओगे जितनी आप सोच रहे हो, तो इतनी बेकार भी नहीं, यानी कि एवरेज रहने वाले हैं गेमिंग के मामले में। दोनों ही फ़ोन से आप कोई सा ही परचेस करो तो सेम गेमिंग परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलने वाली है, इतना ज़्यादा आपको डिफरेंस जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं दोनों फ़ोन्स में कैमरे को, क्योंकि बैक में आपको सेम कैमरा आपको देखने को मिल जाता है, तो कैमरा क्वालिटी वगैरह आपको दोनों फ़ोन्स में से किस तरीके आपको देखने को मिलने वाली है, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैंने दोनों ही फ़ोन के कैमरे को ओपन कर लिया और ओपन करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन जो मिलता है दोनों फ़ोन्स में आपको नाइट मोड आपको देखने को मिल जाता है। कलर्स वगैरह आप देखोगे तो यहाँ पर आप जो है रेडमी वाले फ़ोन्स में देख सकते हो और आपको जो है रियलमी वाले फ़ोन्स में देखोगे तो कैमरे में आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, जो कि है कलर का। कलर का थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस वगैरह देखने को मिल जाएगा, जैसे कि बॉक्स का कलर आप देख सकते हो। तो एक्चुअल में जो कलर है वो इसका रेड है, जो आपको रेडमी वाले फ़ोन्स में थोड़ा सा नेचुरल देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको जो है रियलमी वाले फ़ोन्स में थोड़ा सा जो कलर है वो बूस्ट आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि ज़्यादा ही आपको रेड हो रहा है, डार्क रेड वगैरह दिख रहा है, ये चीज़ आप देख सकते हो। लेकिन अब बात करते हैं वीडियो के लिए, अगर आप इस वाले फ़ोन से वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह करते हो तो क्या फ्रेम रेट आपको देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेम रेट पर अगर यहाँ पर नज़र डाली जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको सेम रिफ्रेश रेट आपको यानी कि सेम फ्रेम रेट आपको देखने को मिल जाता है। तो टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस में आप जो है रियलमी वाले फ़ोन्स में बना सकते हो और इस वाले फ़ोन्स में आपको टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस में।
और सेवन ट्वेंटी पी में भी थर्टी एफ पी एस में बना सकते हो। तो दोनों ही फ़ोन्स में वीडियो क्वालिटी तो आप एक ही जैसी ले सकते हो और सेम फ्रेम पे जो है आप वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हो। फोटो की अगर बात करी जाए तो फोटो में आप देख सकते हो रेडमी वाले फ़ोन्स में ये चीज़ जो है आप जूम कर सकते हो टू एक्स तक, और वीडियो में भी जो है आप यहाँ पर जूम तो नहीं कर सकते, फोटो में आप जो है जूम कर सकते हो। लेकिन इस वाले फ़ोन्स में आपको जो है जूम करना पड़ेगा यहाँ से जाकर के साइड में से अगर आप इसको जूम करते हो। लेकिन इसमें आपको जो है ये ऑप्शन आपको यहाँ ही मिल जाता है देखने को, तो वन एक्स और टू एक्स पे डायरेक्ट स्विच कर सकते हो, ये चीज़ देख सकते हो। पोर्ट्रेट मोड में आपको दोनों ही फ़ोन्स का पोर्ट्रेट मोड भी काफ़ी बढ़िया है, कुछ मैंने सैंपल्स वगैरह लिए जो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। मोर वाले ऑप्शन से आप जाकर के अगर इसका जो मेन कैमरा है वो आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, स्लो मोशन वगैरह का, क्यू आर कोड स्कैनर वगैरह का, तो ये चीज़ आप देख सकते हो, ठीक है। लेकिन अब मैं यहाँ पर मैंने कुछ फोटोज़ वगैरह लिए थे, तो जो कि मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह की जो फोटोज़ वगैरह है वो आप इस वाले फ़ोन से जो है निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैलरी को ओपन करता हूँ और इसमें मैं फ़ोटो को जो है ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कुछ फोटोज़ वगैरह लिए थे, तो ये फोटोज़ वगैरह आप देख सकते हो। तो मैं पहले तो इसकी ब्राइटनेस को दोनों ही फ़ोन्स में फुल कर लेता हूँ, जिससे आपको चीज़ें जो है क्लियर दिखाई दे, बिल्कुल ब्राइटनेस फुल। और ये मैंने इसका फ्रंट कैमरा यूज़ करा, तो यहाँ पर ही फ्रंट कैमरा देख सकते हो, ये मेरे पास रेडमी का फ़ोन है और ये मेरे पास रियलमी का है। तो दोनों ही फ़ोन्स की अगर बात करी जाए यहाँ पर कैमरे की, तो कैमरा आप देख सकते हो, तो ज़्यादा डिफरेंस वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता है। जो हमारा रियलमी का फ़ोन है ये आपको थोड़ी सी जो फोटोज़ में ब्राइट आपको निकाल के देता है, थोड़ी सी आपको जो है लाइटिंग वगैरह एक्स्ट्रा कर देता है, जिसकी वजह से फोटो अगर आप लो लाइट में खींचते हो तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। जब आप हार्ड सनलाइट में जाओगे तो थोड़ी सी फोटो ब्राइट आती है। वहीं ये चीज़ आप अगर रेडमी वाले फ़ोन्स में देखोगे जूम करके, तो ये डिफरेंस वगैरह आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा देखने को। और यहाँ पर जो फोटोज़ वगैरह है वो आपको रियलमी की थोड़ी सी बेटर आपको देखने को मिल रही है कलर्स वगैरह में भी। और जो कलर्स वगैरह का जो नेचुरल कलर है वो आपको रेडमी वाले फ़ोन्स में थोड़ी सी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। बट यहाँ पर देखोगे तो टी शर्ट वगैरह का कलर देखोगे तो ये चीज़ आप जो है थोड़ी सी नोट कर लेना। तो उन्नीस बीस का आपको डिफरेंस वगैरह देखने को मिलेगा, लेकिन वो कलर में, बाकी डिटेल्स वगैरह में आपको ज़्यादा खास अंतर देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप दोनों ही फ़ोन्स का पोर्ट्रेट मोड अगर आप यूज़ करते हो तो पोर्ट्रेट मोड में भी आप काफ़ी अच्छी जो फोटोज़ वगैरह वो आप निकाल सकते हो। काफ़ी पीछे की साइड में आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे से आपको जो ब्लर्स वगैरह वो आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगर आप बैक कैमरा यूज़ करते हो तो बैक कैमरे में डिटेल्स वगैरह देख सकते हो, काफ़ी क्लियर आपको देखने को मिल जाती है। जब आप इसको जूम वगैरह करते हो तो काफ़ी जो नेचुरल जो फोटोज़ वगैरह है वो आप यहाँ पर निकाल सकते हो दोनों ही फ़ोन से, चाहे बैक कैमरा यूज़ करो या फ्रंट कैमरा। इसके अगर बैक कैमरे में पोर्ट्रेट मोड यूज़ करते हो तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छी फोटोज़ और काफ़ी जो नेचुरल फोटोज़ है वो निकल के आती हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो जो रियलमी वाला फ़ोन है, इस वाले फ़ोन में आपको जो फोटो है वो थोड़ी सी आपको यानी कि देख सकते हो आपको जो लाइटिंग वगैरह वो थोड़ी सी अच्छी देखने को मिल जाती है, यानी कि आपको जो है थोड़ी सी फोटो ब्राइट मिलती है, जिसकी वजह से फोटो थोड़ी अच्छी लगती है लो लाइट में। तो ये चीज़ आप थोड़ी सी देख लेना। बाकी कलर्स वगैरह के मामले में आप देखोगे तो ये चीज़ें मुझे आप खुद कमेंट करके बताना कि दोनों ही फ़ोन्स में से कौन से फ़ोन की जो कैमरा क्वालिटी है वो आपको थोड़ी बढ़िया लगी। और बाकी अगर देखो मैं बात करूँ भाई, जब सेम प्राइस में आपको फ़ोन मिल रहे हैं तो ऐसे में देखो कैमरा डिज़ाइन भी सेम है, डिस्प्ले वगैरह भी सेम है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है, डिस्प्ले भी आपको जो है सेम मिल रहा है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। लेकिन यहाँ पर जो मैटर करता है वो ये करता है कि भाई फ़ोन का लुक और डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया हो, जो कि हमारा फ़ोन कोई देखे तो भाई बोले कि हाँ यार काफ़ी में बढ़िया फ़ोन जो है लग रहा है देखने में। तो ऐसे में भाई रियलमी का सी इक्यावन फ़ोन मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, क्योंकि इसका लुक डिज़ाइन जो आईफोन जैसी फीलिंग्स आपको देते हैं। सस्ते में आप एक आईफोन जैसी फीलिंग्स भी ले सकते हो और फ़ोन भी काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। तो ये चीज़ आप देख लेना। बाकी आप मुझे खुद कमेंट करके बताना कि आपको दोनों ही फ़ोन में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया लगा।
और कौन सा फ़ोन आपको अच्छा और कौन से फ़ोन के फीचर्स आपको बढ़िया लगे। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो भाई सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।